सो, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं अपने खुद के चैनल पर आज पहली बार आपके साथ विद फेस आ रहा हूं और फ्रेंड्स आज मैं डिस्कस करने वाला हूं अपनी खुद की इंडियन एयरफोर्स की पूरी जर्नी। फ्रेंड्स, जिसमें मैं फॉर्म फिलअप से लेकर और अपने इनरोलमेंट लिस्ट तक जो है सभी कुछ डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और मेरे लिए भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। रीज़न यह फ्रेंड्स कि आज मैं अपने खुद के चैनल पर पहली बार आप लोगों के साथ फेस टू फेस बात करने वाला हूं और अपनी खुद की जर्नी आपको बताने वाला हूं। और फ्रेंड्स, ये बताते हुए मुझे बहुत ही आज खुशी हो रही है। फ्रेंड्स, बात अब ये आती है कि मैंने आज का ही दिन इसके लिए क्यों चुना है। आज जो है लगभग एक साल बाद पहली बार मैं अपने चैनल पर विद फेस क्यों आ रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, इसका रीज़न ये है कि आज जो है मेरा जन्मदिन है और मैंने आज का दिन इसीलिए चुना है कि फ्रेंड्स अपनी पूरी जर्नी जो है आप लोगों के साथ शेयर करूं और आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन जो है मैं दे सकूं और बता सकूं कि आपको एयरफोर्स के एग्जामिनेशंस को कैसे क्वालिफाई करना है, फेज़ टू कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं, कैसे बंदों को इंडियन एयरफोर्स के सिलेक्शन प्रोसेस में लिया जाता है, उनसे एयरफोर्स क्या चाहती है। तो फ्रेंड्स, यही सभी बातें मैं डिस्कस करने वाला हूं और फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी। फ्रेंड्स, मैं ये भी बात करूंगा कि मेरी जो इंडियन एयरफोर्स की जर्नी है उसमें कहां-कहां और किस स्टेप में मुझे परेशानी हुई, दिक्कत का सामना करना पड़ा और फ्रेंड्स कहां जो है मेरा जो भी सफ़र है इंडियन एयरफोर्स की जर्नी है वो रोमांच भरी रही। तो भाई वीडियो को मेरा रिक्वेस्ट है प्लीज़ एक बार ध्यान से ज़रूर देखिएगा। मैं फ्रेंड्स, मेरा नाम अर्जित राय है और फ्रेंड्स मैं अभी जो वीडियो शूट कर रहा हूँ इसमें अपने सेकेंड इनटेक 2020 के डिस्कस करने वाला हूँ। इससे पहले फ्रेंड्स मैंने इंडियन एयरफोर्स के एग्जामिनेशंस को तीन बार क्वालिफाई करा है और फ्रेंड्स इंडियन नेवी के एग्जामिनेशंस को टू टाइम्स क्वालिफाई करा है और उसका जो भी प्रूफ है, क्योंकि कुछ बंदे ऐसे होते हैं वो प्रूफ मांगते हैं, तो प्रूफ वन बाय वन करके आपको यहाँ उनके सभी के पिक्चर्स मिल जाएंगे। Green card, red card, result, Indian navy का अनफिट सर्टिफिकेट, जो कुछ भी है सब कुछ आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको पिक्चर्स मिलती रहेंगी और मैं आप लोगों के साथ अपना जो भी बातें हैं वो शेयर करता रहूँगा।
फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं जब अपनी जर्नी को, तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो को कम से कम प्लीज़ अपने एक फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, जिससे कि फ्रेंड्स मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मेरा जो भी एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ बहुत ही ईजिली शेयर कर पाऊँगा और बहुत से ऐसी ट्रिक्स और टिप्स बता पाऊँगा, जैसे कि जिसके कारण आप जो है अपने एग्ज़ाम जो भी आप देने वाले हैं, चाहे वो रिटन एग्ज़ाम हो, फ़ेज़ टू हो, या फिर आगे जो भी प्रोसेस है, मेडिकल, पीएसएल, एनरोलमेंट, सब कुछ भाई मैंने तीन बार दिया है। तो मेरे पास जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी इंफॉर्मेशन मैं जानता हूँ वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले कुछ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये रेड कार्ड, ये ग्रीन कार्ड जो इस बार का मेरा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैं स्टार्ट अभी करता हूं और फॉर्म फिलअप से लेकर और इनरोलमेंट लिस्ट तक जो भी हमारा सफ़र था वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो फ्रेंड्स, इंडियन एयरफोर्स का सेकेंड इनटेक 2020 का जो फॉर्म आया था वो अप्रोक्स इसका नोटिफिकेशन मई 2019 में आया था, जिसका कि फॉर्म जो फिलअप करा गया वो अप्रोक्स जुलाई 2019 में करा गया। तो फ्रेंड्स, फॉर्म फिलअप करने के बाद मैंने जो हमारी तैयारी है, चूँकि वो पीछे, पिछली बार से ही होती आ रही थी, रीज़न ये था कि मैंने इस एग्ज़ाम को दो बार और क्वालिफाई पहले करा था, तो मेरी तैयारी तो होती आ रही थी, बट बीच में जो भी हमारी तैयारी है वो थोड़ी रुक गई थी, क्योंकि जब मेडिकल वगैरह पिछली बार का देना होता था तो उस टाइम पढ़ाई नहीं हो पाती, इंटरेस्ट उतना नहीं होता है, तो पढ़ाई थोड़ा डिस्टर्ब रही थी। बट फॉर्म फिलअप करने के बाद मैंने जो है अपनी जो जर्नी है उसको स्टार्ट करा। अपना जो भी थोड़ा बहुत जो है मैंने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था, चूँकि अभी मेरा पिछली बार का यानी कि फर्स्ट इनटेक 2020 का मेरा मेडिकल अभी 8 जुलाई को हुआ था 2019 में, लेकिन फ्रेंड्स मैंने थोड़ा बहुत पढ़ना स्टार्ट कर दिया था। और फ्रेंड्स अगस्त 6 अगस्त को मुझे मेडिकल में फाइनली अनफिट कर दिया गया था फर्स्ट इनटेक 2020 में। लेकिन फ्रेंड्स मैंने अपनी पढ़ाई को जारी रखा, थोड़ा दुख हुआ भाई, लेकिन पढ़ाई को अपनी जारी रखा आगे। और फ्रेंड्स मेरा जो एग्जामिनेशन था वो 23 सितंबर 2019 को पड़ा था। भाई मेरा एग्ज़ाम गोरखपुर में हुआ था 23 सितंबर 2019 को। फ्रेंड्स जब मैं एग्जामिनेशन देने पहुंचा अपने सेंटर पर, मेरा एग्ज़ाम जो था वो इंडियन एयरफोर्स का वो गोरखपुर में पड़ा था 23 सितंबर 2019 को। तो भाई वहाँ हुआ ये कि जब मैं एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचा, जो भी वेरिफिकेशन थे वो तो हो गए बाहर, जब मैं एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचा वहाँ एग्ज़ाम देने के लिए, तो फ्रेंड्स जब हमारा एग्जामिनेशन स्टार्ट हुआ, पहले पेपर जो है वो इंग्लिश का आता है, तो इंग्लिश वाला पेपर जो है उसमें हल्का सा मुझे डाउट हो गया, क्योंकि पेपर तो बढ़िया गया था बट उसमें हल्का सा डाउट हो गया कि कहीं इसमें दिक्कत ना हो जाए, यानी कि पैसेज में।
अगर मेरा ये था कि अगर पैसेज मेरा अगर थोड़ा गलत हो जाता है तो मेरे नंबर डाउन हो जाएंगे, तो इसमें मुझे डाउट हो गया था। तो इसके चलते मैंने, चूँकि मैंने इंग्लिश में जो है वो ट्वेंटी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए थे और जो मेरा बाद में फिजिक्स का पेपर हुआ उसमें मैंने ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन अटेम्प्ट करे थे। नेक्स्ट उसके बाद अगर मैं बात करूं तो जो मैथ्स का पोर्शन था उसमें मैंने अटेम्प्ट करा था अप्रोक्स एटीन टू नाइनटीन क्वेश्चन। तो यही मेरा पेपर था भाई, और मैंने अटेम्प्ट करा और उसके बाद मैं रिज़ल्ट का वेट करने लगा। तो फ्रेंड्स हमारा जो रिज़ल्ट है और वो आया था अप्रोक्स फिफ्टीन और सिक्सटीन अक्टूबर को हमारा रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया था। तो उसमें ये हुआ कि जब मेरा रिज़ल्ट आया तो मैंने जब ओपन करा, मुझे फ्रेंड्स मेरे एक फ्रेंड है जिसने मुझे मैसेज करा कि भाई रिज़ल्ट आ गया, जल्दी चेक करो नहीं तो साइट बिजी हो, क्योंकि सर्वर बहुत बिजी हो जाता है, आप लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने तुरंत देखा तो मुझे कुछ डाउट हुआ। मैंने सोचा कहीं सर्वर बिजी होने के कारण उसमें मार्क्स नहीं दिखा रहे, तो मैंने सोचा क्या पता मेरा न हुआ हो, मेरा रेड हो, बट सर्वर के चलते ऐसा दिखा रहा हो, क्योंकि उसमें मार्क्स तो शो हो नहीं रहे थे। तो बहुत परेशानी, बहुत मतलब टेंशन सी हो गई थी उस टाइम। बट टेंशन का इलाज ये हो गया कि वहाँ जो था फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा था, तो मैंने फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड जो है वो क्लिक करा, वो डाउनलोड हो गया। मैंने जल्दी से उसमें डेट देखा और टाइम देखा, तो मैंने देखा कि मेरा फ़ेज़ टू जो है वो अट्ठाईस नवंबर को है। तो फ्रेंड्स मेरी जो भी टेंशन थी वो दूर हो गई कि मेरा एग्ज़ाम नंबर कुछ भी आए हो, मेरे एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ। बट बाद में पता चला कि सबके रिजल्ट में वैसा ही शो हो रहा है। उसके बाद बहुत से बहुत से बंदों का मैंने खुद जो है रिज़ल्ट डाउनलोड किया था, उन्होंने मुझे अपना email ID, password etcetera share करा था। अप्रोक्स तीस चालीस बंदों का मैंने उस टाइम रिज़ल्ट जो है डाउनलोड करा, बट उसके बाद जो है सर्वर बिजी हो गया। तो फ्रेंड्स मेरा एग्ज़ाम क्वालिफाई हो गया था और फिर बाद में पता चला कि ये जो है अभी कुछ जगह के जो एग्ज़ाम कैंसिल हुए थे इसके लिए हमें कट ऑफ और मार्क्स नहीं बताए गए थे। तो फ्रेंड्स हमारी टेंशन दूर हो गई और मैं फ़ेज़ टू की तैयारी में उसी टाइम से लग गया था, क्योंकि फ्रेंड्स मैं जानता था, मेरे पास एक्सपीरियंस है भाई, मैंने दो बार पिछली बार अभी फ़ेज़ टू दिया था उससे पहले, तो मैं जानता था कि फ़ेज़ टू में कैसे बंदों को आउट करा जाता है। इसके रिलेटेड आगे अभी अपने ही चैनल पर मैं वीडियो डालूंगा कि कौन से स्टेप में किस प्रकार के बंदों को, किस टाइप के बंदों को आउट करा जाता है और कैसे बंदों को लिया जाता है, यानी कि उनमें कौन से ऐसे जो भी अच्छाइयाँ देखी जाती हैं जिनके चलते उनको लिया जाता है, कुछ बंदों को आउट करा जाता है। तो ये टिप्स और ट्रिक्स फेज़ टू में क्वालिफाई होने के मुझसे अच्छा मैं सोचता हूँ कि कोई नहीं बता सकता, चाहे वो कोई भी टीचर हो, वो वहाँ फेज़ टू में बैठा नहीं है, वो रिटेन नहीं दिया है। और फेज़ टू में भाई मैंने दो बार उससे पहले और इस बार तो तीन बार हो गया, तो तीन बार मैंने जीडी दिया है, तीन बार S R T, D F T, P F T, जो भी इंडियन एयरफोर्स का सब कुछ दिया है। मैं सोचता हूँ कि यूट्यूब पर मुझसे बढ़िया कोई नहीं आपको बता सकता है कि आपको कैसे क्वालिफाई करना है, क्या किन बातों का ध्यान देना है, कहाँ आपको दिक्कत आ सकती है और उस दिक्कत को आप कैसे, प्रॉब्लम जो भी है उसको कैसे आप दूर कर सकते हैं। तो भाई मैंने सोचा है मैं अपने चैनल पर आपको इसी स, इन सभी चीज़ों के लिए वीडियोस प्रोवाइड करूँ, अगर आप लोग देखना चाहते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं मैं जो भी बता रहा हूँ मैं आपको सही बताऊंगा, अगर आपको बिलीव है हम पर, तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा। और जो भी आगे नेक्स्ट अभी वीडियोस आने वाली हैं, मैं फेज़ टू के बारे में वो जो है स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आपको कैसे क्वालिफाई करना है विदाउट कोचिंग। क्योंकि भाई मैंने तीन बार तीन बार phase two without coaching qualify करा है। और फ्रेंड्स एक बात और बता दूं, मैं मैं यूपी बोर्ड का बंदा हूं, न कि सीबीएसई बोर्ड का। तो भाई एक यूपी बोर्ड का बंदा विदाउट कोचिंग तीन बार जीडी क्वालिफाई करता है, फेज़ टू क्वालिफाई करता है। तो फ्रेंड्स मैं सोचता हूं कि यूट्यूब पर मुझसे बढ़िया कोई नहीं बता सकता। मैं मेरे अंदर कोई ऐसा नहीं है कि घमंड होता है ना, तो वो कुछ नहीं है भाई, बट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो भी टिप्स ट्रिक्स एक्सेट्रा मेरे पास है, मेरे पास जो एक्सपीरियंस है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ फेज़ टू की। तो मेरी पीएफटी जो है वो थी 28 नवंबर को। तो जब हम लोग पीएफटी देने वहाँ पहुँचे तो पहले वेरिफिकेशन होता है, तो वेरिफिकेशन हुआ हम लोगों का। और उसके बाद जो है भाई पीएफटी में आप लोगों को डॉक्यूमेंट पूरे ले जाने होते हैं, एक बात का ध्यान रखिएगा, पीएफटी में जो भी फेज़ टू है तो आपको पूरे डॉक्यूमेंट अपने ले जाने होते हैं, आप डॉक्यूमेंट ज़रूर ले जाएं। वहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, अगर आप नहीं ले जाएंगे तो आपका कैंडिडेचर वहीं पे कैंसिल हो जाएगा। आपको कोई भी वहाँ जो है आपको ये नहीं होगा कि आप बाद में, क्योंकि डॉक्यूमेंट अगर एक आध नहीं होते हैं तो उनके लिए आपकी सी एस बी लगती है, बट सॉरी सी वी एस लगता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपका जो है डॉक्यूमेंट है ही नहीं, आप ले ही नहीं जाएंगे, टेंथ ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है नहीं ले जाएंगे, तो फिर आपको दिक्कत वहाँ से आउट कर दिया जाएगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो फ्रेंड्स वहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही होता रहेगा और नेक्स्ट आपको वहाँ से चेस्ट नंबर दे दिए जाएंगे सबसे पहले और आपको रनिंग के लिए भेजा जाएगा। फ्रेंड्स रनिंग जो है वो बहुत ईजी होती है, आपको पूरा टाइम दिया जाता है। मैं रनिंग के बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल बता दूं आपको कि रनिंग जो है आपको ऐसा नहीं है कि आपको साढ़े छः मिनट टाइम नहीं दिया जाएगा, आपको पूरा सिक्स थर्टी मिनट जो है वो टाइम दिया जाएगा। आप लोगों को बस एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको रनिंग की प्रैक्टिस करके जाना है और फ्रेंड्स अपने मन को शांत करके दिमाग को जो है एक, एक तरह से आप समझ सकते हैं कि कंसंट्रेट करना है कि आपको रनिंग सिक्स थर्टी में कंप्लीट करना है। बाकी इसमें कोई भी बहुत बड़ा तीर नहीं चलाना है, आप आराम से क्वालिफाई। मेरा अगर बात करूं तो मेरे बैच में 75 बंदों को जो है रनिंग कराई गई थी, जिसमें अप्रोक्स मेरी रैंक 10 के अंदर ही आ गई थी।
और मेरे बैच में अप्रोक्स 75 में मैं जहाँ तक मैंने वहाँ देखा था तो अप्रोक्स 40 प्लस बंदे वहाँ पे पास हुए थे, लेकिन बहुत ज़्यादा बंदे वहाँ बाहर भी हुए थे। तो बाहर होने का कारण क्या है मैं आपको बता दूं, बंदे डर जाते हैं कि मैं क्वालिफाई नहीं कर पाऊँगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, आप आराम से क्वालिफाई कर लेंगे। नेक्स्ट बात करूं तो उसके बाद हमारा पी एफ टी टू हुआ, जिसमें आपके स्क्वाट्स और सिटअप और पुशअप होते हैं। भाई इनमें आपको दोबारा चांस दिया जाता है, लेकिन रनिंग में आपको दोबारा चांस नहीं दिया जाएगा। अगर आप रनिंग में आउट हो जाते हैं तो फिर दोबारा चांस नहीं मिलेगा, बट इन तीनों में आपको चांस मिलेगा। ये बहुत ही ईजी होता है। इसके रिलेटेड भी मैं आपको वीडियो अपने चैनल पर प्रोवाइड कराऊंगा कि आपको पुशअप कैसे लगाने होते हैं, सिटअप कैसे लगाने होते हैं, स्क्वाट्स कैसे लगाने होते हैं, क्या बंदे वहाँ गलतियाँ करते हैं जो वहाँ आउट हो जाते हैं, तो ये मैं बताऊँगा आपको। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ आपसे कि आपका, अ, उस टाइम जब हमारा पी एफ टी टू हुआ तो मैं आराम से उसको ईजिली क्वालिफाई कर लिया। उसके बाद हमको एक बड़े से हाल में ले जाया गया, तो भाई वहाँ पे हम सभी को ले जाकर बैठा दिया गया और जब सबके पी एफ टी हो गए तो भाई हमें जो है वहाँ पे बैठाया गया और सीरियल वाइज बैठाया जाता है। फिर उसके बाद जो है इस बार जो है डी एफ टी का टेस्ट नया में इंक्लूड करा गया था, तो उसके बारे में सबसे पहले आपको जो भी वहाँ इंस्ट्रक्टर होते हैं वो आपको बताएंगे कि आपको टेस्ट को कैसे देना है और सारी जानकारी आपको दी जाती है। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं एस आर टी के बारे में बात करूं तो इसमें जो है 45 क्वेश्चन 30 मिनट में करने होते हैं। और फ्रेंड्स ये बहुत ही ईजी होता है पेपर, इसमें आपको एक्स्ट्रा कोई भी नॉलेज की जानकारी नहीं होती है। आपकी खुद की जो पर्सनालिटी है आप उसके बेसिस पर इस एग्जाम को बहुत ही आसानी से क्लियर कर जाएंगे। रीजनिंग क्वेश्चन भाई आते हैं, 5 से 10 क्वेश्चन आते हैं, बट बहुत ईजी होते हैं भाई। जो बंदा रिटन क्वालिफाई कर चुका है मैं सोचता हूँ वो आराम से एसआरटी टेस्ट कंप्लीट कर लेगा, क्वालिफाई कर लेगा। बात आती है कि सर एसआरटी में कैसे बंदे आउट होते हैं, तो भाई वैसे ही बंदे आउट होते हैं जो उसको सही से अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। रीज़न ये है भाई कि आप लोगों को समझा दिया जाता है कि आपको टोटल क्वेश्चन करने होते हैं। अगर एसआरटी में आप 45 में से एक क्वेश्चन भी छोड़ दिए तो आपको आउट कर दिया जाएगा, ये ऐसा कहा जाता है। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, मैंने 3 क्वेश्चन छोड़े थे, वो भी रीजनिंग के, बट मेरे जो है मैं क्वालिफाई था। रीज़न ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप क्वेश्चन छोड़ देंगे तो आउट हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। आपको ध्यान से क्वेश्चंस को पढ़ना है, कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं होता है कि आपको ऐसे करना वैसे कर, कुछ भी नहीं। सिंपल सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, आपको आराम से उनको पढ़ना है, ध्यान से टिक करना है, आपको आंसर मिल जाएंगे। आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है, आपको वहाँ नेचुरल आपके दिमाग में वो आंसर आ जाएंगे और फ्रेंड्स आप वहाँ टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। और रीजनिंग के लिए थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लीजिएगा। रीजनिंग के जो भी टॉपिक्स आते हैं मैं आपको चैनल पर अभी वीडियो प्रोवाइड करूँगा, अभी एक दो दिन में सब कुछ आपको वीडियोस प्रोवाइड होने लगेंगी। तो इसलिए आज मैं आपके साथ फेस टू फेस आया हूँ ताकि मैं आपको ये गारंटी दिला सकूं कि मैंने 3 बार क्वालिफाई करा है, मैं आपको भी क्वालिफाई करा सकता हूं अगर मैं जो बता रहा हूं अगर आपको करते हैं तो। और फ्रेंड्स फ्री ऑफ कास्ट में मैं आप फ्री ऑफ कास्ट आपको मैं हेल्प करना चाहता हूं ताकि आप लोग जो है अपना पैसा बर्बाद न करें। एक्स्ट्रा आप लोग कोचिंग्स में जाते हैं, वहाँ आप लोग दस दस बीस बीस हज़ार रुपये फेज़ टू के लिए कुछ भी नहीं बताया जाता वहाँ पे। जो बंदे वहाँ गए होंगे कोचिंग में वो जानते हैं, तो यही मैं बता रहा हूँ आपको। नेक्स्ट मैं बात करूँ तो वहाँ पे जब हमारी एसआरटी हुई तो फ्रेंड्स मैंने जो भी क्वेश्चंस अगर रीजनिंग का भी नहीं आ रहा है, मैं लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर आपके पास क्वेश्चंस नहीं भी आ रहे हैं ना तो वहाँ एसआरटी में माइनस मार्किंग नहीं होती है, तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर देने हैं, अटेम्प्ट कर दीजिएगा, क्योंकि वहाँ माइनस मार्किंग है नहीं तो भाई अटेम्प्ट कर दो, कौन जानता है सही हो जाए, तो ऐसा काम कर देना। उसके बाद जो है डीएफटी का जो टेस्ट है उसमें भाई इंग्लिश के पेपर होता है, 20 क्वेश्चंस होते हैं डीएफटी में, और फ्रेंड्स 20 क्वेश्चंस में आपको पैसेज नहीं होता है, इन 20 में पैसे नहीं होता है। और जहाँ तक डीएफटी की बात है तो जो बंदा इंग्लिश का एग्ज़ाम क्वालिफाई करके गया है वो ईजिली क्वालिफाई करेगा, मैं यह यह सोचता हूँ, मैं ये देख रहा हूँ, और जो भी पेपर हुआ था हमारा मैं उसे देख रहा हूँ। बहुत सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं, लाइक मेरे जो पेपर है उसमें ज़्यादा पार्ट जो है वो वोकैब्स के आए थे, तो भाई जो डीएफटी है उसमें ज़्यादा जो पार्ट है वो आता है, ज़्यादा पार्ट आता है वोकैब पोर्शन से, और आप में एक्टिव पैसिव भी होता है और वन वर्ड इडियम्स वगैरह भी होते हैं, पैसे नहीं होता है उसमें। यह बात आपको ध्यान देनी है। नेक्स्ट डीएफटी के आगे मैं बढ़ूँ तो फ्रेंड्स जब ये पेपर कंप्लीट हो जाते हैं, डीएफटी में फ्रेंड्स माइनस मार्किंग नहीं होती, ये ध्यान देना आपको। ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो आपको बाहर बैठा दिया जाएगा, कुछ डॉक्यूमेंटेशन करने होते हैं और आपको कह दिया जाएगा कि आपका जो रिजल्ट है अप्रोक्स एक घंटे में आ जाता है। तो S R T D F T का जो रिजल्ट है वो एक घंटे में आ जाता है। और उसके बाद जो है आपको कहा जाता है कि आप लोग खाना वगैरह अगर खाना चाहते हैं, लाए हैं तो खा लीजिए, नहीं तो वहाँ व्यवस्था की गई होती है, पैसे देकर आपको खाने होते हैं। तो फ्रेंड्स आप जो है वहाँ नाश्ता कर सकते हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन वगैरह कराई जाती है, जो भी फॉर्म, और एक फ्रेंड्स PIQ फॉर्म भरना होता है आपको जीडी में जाने से पहले, उसमें अपने पर्सनल जो भी इंफॉर्मेशन है सब कुछ लिखना होता है। उसी को देखकर जीडी में जो है वो आपका फॉर्म जाता है। और फ्रेंड्स आप जब भी बोलते हैं कुछ भी तो वहाँ देखा जाता है कि बंदा क्या बोल रहा है, सही बोल रहा है या, या झूठ बोल रहा है, जो भी, या फिर गलत बोल रहा है, कॉन्फिडेंस की कमी है, कॉन्फिडेंस उसका बढ़िया, जो भी है वहाँ देखा जाता है। तो पी आई क्यू फॉर्म पहले फॉर्म जो है वो पहले भरा जाता है, वो अपने से भरना होता है, किसी से पूछना नहीं होता है, उसमें कोई बताएगा नहीं आपको। एक तरह से उसको भी एग्जाम टाइप का आप ले सकते हैं, केवल अपने बारे में जानकारी उसमें भरनी होती है। बात करूं मैं उसी टाइम आपके ज्वाइनिंग लेटर का जो लिफाफा होता है जिसमें ज्वाइनिंग लेटर आता है वो भी आपको फिलअप करा लिया जाता है।
उसमें अपना नाम, जो भी आपका पता है, क्योंकि भाई आप लोग जानते हैं कि आपका पोस्टमैन कैसा है। अगर बाई चांस आपका जो है ज्वाइनिंग लेटर आता है तो आप जैसा आप जानते हैं कि जैसे कोई अगर वृद्ध आदमी हो आपके यहाँ पोस्टमैन, तो भाई उसके हिसाब से आप लोग भर सकते हैं कि अपना पता ऐसा भरिए कि पोस्टमैन को आप जानते हैं वो आपके घर तक लाकर दे दे, तो इसीलिए आपसे फिलअप करा लिया जाता है। उसके बाद हम लोगों को जो है जीडी के लिए ले जाया गया और जीडी में अप्रोक्स हमारे बैच में पंद्रह बंदे थे और जीडी का हमारा टॉपिक था totally ban of fire crackers, totally ban of fire crackers. तो फ्रेंड्स हुआ ये कि हमारे बैच में अप्रोक्स पंद्रह में चार पांच बंदे ऐसे थे जो कोचिंग वगैरह से आए हुए थे और ऐसे बेकार बंदे पड़ गए थे चार से पाँच, जिनके चलते हमारा पूरा बैच लगा कि आउट हो जाएगा। उन्होंने जो भी सर मैडम थे उन्होंने कह दिया कि आपका बैच जो है वो बिल्कुल डिसिप्लिन नहीं है। जीडी में आपको क्या सावधानियां रखनी है मैं बता दूं थोड़ा सा आपको। जैसे आप लोग जीडी में जब जाते हैं तो आपको आप लोग जानते होंगे कि आधा वृत्त में जैसे है सर्किल में वो कुर्सियां लगी होती हैं, आगे जो भी इंस्ट्रक्टर है वो बैठे होते हैं, तो आपको वहाँ जाके बैठना है। भाई एक बात ध्यान रखिएगा, डिसिप्लिन रहना आपको, डिसिप्लिन। बात आती है कि सर ड्रेस कहना कैसा पहने, तो भाई आप ड्रेस अगर चाहते हैं तो टाई वगैरह लगा सकते हैं, जा सकते हैं, नहीं तो सिंपल जैसे मैं बैठा हूँ वैसे भी आप बैठ सकते हैं वहाँ पे। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आप लोअर में ना जाएँ, हाफ पैंट में ना जाएं। अब ये नहीं है कि हाफ पैंट में जाएंगे आपको आउट कर दिया जाएगा। एक बंदा हमारे बैच में हाफ पैंट में बैठा था, उस उसने कहा कि सर हमारा जो पैंट है वो गंदा हो गया तो वो चल जाएगा। लेकिन कोशिश यही करना है कि एक्स्ट्रा आपको लेके जाना है, कम से कम एक पैंट तो ज़रूर पहन लेना है और एक शर्ट ज़रूर पहन लेना है। बाकी कोई ये नहीं है कि आपको बहुत बढ़िया से अगर टाई लगाना है, जैकेट पहनना है, पहनना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स उसके बाद जो है जीडी जब हमारी स्टार्ट हुई तो जीडी के बारे में मैडम ने बता दिया कि आपको ये पेज जो दिया जा रहा है इसको तीन मिनट मिलेंगे आपको पढ़ने के लिए। उसके बाद आपकी इंस्ट्रक्शन देना है आपको, अब सॉरी आपको इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा था वहाँ से कि आपको तीन मिनट मिलेंगे इसको पढ़ने के लिए। उसके बाद इसको आपको जो भी पेज मिला उसको पलट के यानी कि पलट के रख देना है। फिर उसके बाद जो है आपको अप तो फ्रेंड्स वहाँ बताया जाता है कि आपको अप्रोक्स तीस सेकेंड अपना इंट्रोडक्शन देना है और अप्रोक्स तीस सेकेंड या फिर एक मिनट जो भी टॉपिक है उसके बारे में बोलना है। तो ये काम आपको करना होता है। जब सभी बंदे पंद्रह बंदे ये कर लिए उसके बाद जीडी हमारी स्टार्ट हुई। लेकिन कुछ बंदे हम मैंने आपको बताया कुछ ऐसे बेकार बंदे पड़ गए थे जो किसी दूसरे को बोलने ही नहीं दे रहे थे और पूरा जो बैच है उसको मछली बाजार बना दिया था उन्होंने। जो भी मैडम या सर थे वहाँ पे वो बार बार मना कर रहे थे, लेकिन उन्होंने अपने में गुटबाजी कर लिया था, चार लोग एक तरफ, चार लोग एक तरफ। तो भाई उन्होंने बार बार बोला कि ये एक ग्रुप है, ये कोई पांच ग्रुप नहीं है कि आप अलग अलग ग्रुप में बांट रहे हो। लेकिन वो भाई कोचिंग करके आए थे, उनको ऐसा ही बता दिया गया था। यही गलती होती है कोचिंग में, यही गलती होती है। मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या, मैं सभी टिप्स बताऊंगा भाई क्या फॉलो करना है और क्यों बंदे आउट होते हैं, जीडी में क्यों आउट होते हैं, मैं ये बताऊंगा आपको। अभी वीडियो नेक्स्ट आएंगी, आपको सब कुछ बताऊंगा कि आप कैसे क्वालिफाई करेंगे, आपको टिप्स दूंगा कि क्या पॉइंट्स होते हैं जिनके चलते बंदे आउट हो जाते हैं, है ना। तो उस समय ये हुआ कि हमारा जो बैच है, उन्होंने कहा कि तुम्हारा पूरा बैच जो है बिल्कुल इनडिसिप्लिन है और कोई भी हमारा जो भी इंस्ट्रक्शन है वो फॉलो नहीं करा है। तो भाई जब हम लोग का जीडी ख़त्म हुआ तो हमें बहुत डाउट था हम लोगों को कि सभी बंदे जो थे वो उन चार पांच बंदों को बोल रहे थे कि इन्हीं के चलते हम लोग आउट हो जाएंगे। और फ्रेंड्स कभी-कभी ऐसा भी होता है कि टोटली ग्रुप ही आउट हो जाता है। तो भाई हम लोग का जब रिजल्ट आया, अप्रोक्स एक से डेढ़ घंटे बाद जीडी का रिजल्ट आ गया। जब सभी का हो जाता है जीडी तब रिजल्ट आता है। तो रिजल्ट आया हम लोगों का, तो हमारे ग्रुप से पंद्रह में केवल तीन बंदे सेलेक्ट हुए थे, जिनमें एक मैं भी था। तो फ्रेंड्स उन्हीं पांच बंदों के चलते, उन्हीं पांच बंदों कोचिंग वालों के चलते हमारा पूरा ग्रुप आउट होते होते बचा था, केवल तीन बंदे क्वालिफाई हुए थे। तो उसके बाद हम लोगों को ले जाएगा मेडिकल के रिलेटेड जो भी फॉर्म होते हैं, डॉक्यूमेंट, वो सब फिलअप कराया जाता है और मेडिकल का जो अपॉइंटमेंट ले, अपॉइंटमेंट लेटर होता है वो हमको दिया गया। तो अप्रोक्स हम लोग रात के साढ़े नौ से दस बजे वहाँ से बाहर निकले। फिर जो है भाई मेडिकल की जो तैयारी है वो हमने स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि मैंने देखा था कि मेडिकल में ज़्यादा बंदे ऐसे होते हैं कि उनके छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं और आउट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मेडिकल में पहली बात ध्यान देना है कि आपको दांत को साफ करा लेना है, ईयर वैक्स क्लीन करा लेना है। ये छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं कम से कम आपको वो कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि फ्रेंड्स इसके चलते ज़्यादा बंदे आउट होते हैं और इतने छोटे पॉइंट्स में आउट होने के बाद फिर आपको बहुत ही लंबे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। तो आपको ये इंस्ट्रक्शन भी दे दिया जाता है कि आप जल्दी से जल्दी मेडिकल अपना जो भी है वो कम से कम फिट करा लें। कोई भी अगर मेडिकल में आप लोगों को भी प्रॉब्लम होगी तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं कि सर मुझे इस, इस पार्ट में प्रॉब्लम है, इसको कैसे सही कराना है, तो मैं उसके रिलेटेड मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जो है आपके साथ शेयर करूंगा कि आप इस, इसको कैसे सही कराएं कि आप वहाँ मेडिकल में फिट हो जाएं। समझ रहे हो आप? तो मैं ये भी टिप्स बताऊंगा आपको, सभी ट्रिक्स बताऊंगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं, जब हमारा मेडिकल जिस दिन था तो उस दिन हम लोग जब मेडिकल देने पहुँचे, पहले तो चौदह घंटे पहले कुछ भी खाना पीना नहीं होता है, वो ब्लड शुगर का जो है जांच होती है, तो इसलिए चौदह घंटे पहले खाना पानी जो है छोड़ देना होता है। अगर आप खाते हैं तो फिर आपको दिक्कत होगी, क्योंकि वहाँ आपका शुगर जो है लेवल अगर हाई आता है तो भाई आप समझिए आपको वहाँ जो है डायबिटीज़ में आउट कर दिया जाएगा। तो आपको ही फॉलो करना है इंस्ट्रक्शन ये। और आपको अपने तीथ का जो भी टार्टर है दांत पे जो भी पीला वगैरह हो जाता है उसको साफ़ करा लेना वही, और कान में जो है ईयर वैक्स क्लीन करा लेना है। मैंने ये गलती करी है, मैं भुगत चुका हूँ, मुझे यहाँ दिक्कत आई है। फिर मैंने क्या सोचा कि मैं छः महीने पहले भी मेडिकल दिया था जुलाई में, मैंने सोचा कि मैंने कान साफ़ कराया था मेरे कान साफ़ होंगे, लेकिन भाई हुआ ये कि मेरे मेडिकल में मुझको केवल एक पॉइंट मिला ईयर वैक्स का, और भाई उसके लिए मुझे इंडियन नेवी का एग्ज़ाम तक छोड़ना पड़ा, क्योंकि उसी दिन मेरा मेडिकल था, री मेडिकल था, और उसी दिन मेरा इंडियन इंडियन नेवी का एग्ज़ाम था। सोच सकते हैं आप। तो आपको ये छोटी चीज़ें ज़रूर ज़रूर मैं कहूँगा आपको ठीक कर लेनी है। नेक्स्ट हमारा मेडिकल हुआ, जो भी जांच होती है मेडिकल के रिलेटेड मैं एक, एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा कैसे कैसे जांच होती है, लेकिन आपको जो है पहले से जांच जो है अगर आप, आप करा सकते हैं तो करा के जाइएगा। तो फ्रेंड्स मेडिकल में मैं ईयरवैक्स में अनफिट हुआ, उसके बाद हमारा री मेडिकल शेड्यूल्ड हुआ, री मेडिकल मैंने दिया और मुझे ग्रीन कार्ड फाइनली मिल गया। तो मुझे रेड कार्ड पहले मिला था और उसके बाद जो है मुझे ग्रीन कार्ड भी मिल गया। उसके बाद मैं जो है वेट करने लगा अपने पीएसएल का, चूँकि कोविड के चलते पीएसएल जो है वो बहुत लेट हो गई, और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इकतीस मई को पीएसएल आई जिसमें कि मेरा नाम था, आप लोग जाके पीएसएल लिस्ट चेक कर सकते हैं। बट भाई इस बार जो था मेरा रैंक इसलिए हाई चला गया था क्योंकि भैया मैंने ये कर दिया था कि मैं दो बार से मेडिकल अनफिट होता आ रहा था एयरफोर्स में और एक बार से नेवी में, यानी कि तीन बार से। तो मेरे अंदर ये डर बैठ गया था कि अब तो मेरा मेडिकल कभी फिट होगा नहीं, तो भाई पढ़ने में मेरा मन नहीं लगता था और मैं ध्यान से एग्ज़ाम भी नहीं देता था। लेकिन भाई कौन जानता था कि इस बार हमारा सब कुछ क्लियर हो जाएगा, बट यही गलती मैंने कर दी। इसलिए आपको ऐसी छोटी गलतियां नहीं करनी है। अभी फ्रेंड्स अभी मैंने एग्ज़ाम दिया है और अभी रिज़ल्ट का वेट कर रहा हूँ, मेरा एग्ज़ाम बढ़िया गया है, बट उस बार जो है मुझे इनरोलमेंट लिस्ट में मुझे आउट कर दिया गया। तो फ्रेंड्स अभी तो देखिए, अभी इंडियन एयरफोर्स के साइट पर जो अपडेट आई है उसमें ये बताया गया है कि जो भी बंदे पीएसएल में आउट थे उन सभी को लिया जाएगा, जनवरी में इनरोलमेंट लिस्ट आने वाली है। तो शायद हो सकता है कि हमारी ज्वाइनिंग जो है वो जनवरी में हो जाए, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को आप लोगों की हेल्प करता रहूँगा कि आपको एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाई करना है, आपको फेज़ टू कैसे क्वालिफाई, आपको मेडिकल, आपके जो भी प्रॉब्लम्स होंगे exam related, medical related, phase two related, मैं सभी को आपके साथ आपको सॉल्व, आपका जो भी प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करता रहूँगा। और फ्रेंड्स मुझे अपना छोटा भाई समझिएगा, जो भी आपको प्रॉब्लम होगी आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आज अपने चैनल पर, आज हमारा जन्मदिन है इसलिए मैं अपने चैनल पर यही दिन फिक्स करके आपके साथ आया हूँ विद फेस बात करने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं सोचता हूँ कि अगर आप लोग अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको टिप्स चाहिए इंडियन एयरफोर्स के एग्जामिनेशंस के रिलेटेड, इंडियन नेवी के एग्ज़ाम के रिलेटेड भी, क्योंकि उससे भी मैंने एक बार क्वालिफाई करा है, तो भाई अगर आप लोगों को चाहिए, आप, आप जानना चाहते हैं कि मैंने कैसे पढ़ाई की थी, मैंने कौन सी बुक्स फॉलो करी थी, मैंने कितने घंटे पढ़ाई करी थी, मेरी स्ट्रेटजी क्या थी, मैं फ़ेज़ टू कैसे क्वालिफाई करा, मैंने जीडी को कैसे क्वालिफाई, सब कुछ भाई डिटेल मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आज से आपको सभी टॉपिक्स पर वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और भाई मैंने तीन बार जो है क्वालिफाई करा एयरफोर्स, तो जो मैं बता रहा हूँ शायद हुई वो एक्सपीरियंस आपको कहीं और से मिले, क्योंकि जो बंदा तीन बार क्वालिफाई करा है विदाउट कोचिंग यूपी बोर्ड का बंदा, वो आपको इतनी इन्फॉर्मेशन जो भी है अपनी जो एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो तो मैं चाहता हूं कि प्लीज़ आप अपने एक फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और, अ, फ्रेंड्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। फ्रेंड्स चूँकि मैं अभी तीन बार मेडिकल अनफिट होने के बाद मेडिकल फिट हुआ था, इस बार अभी मैंने एग्ज़ाम दिया है, रिज़ल्ट आने वाला है, रिज़ल्ट भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस बार जो रिज़ल्ट होता है हमारा। और चूँकि जनवरी में हमारी हो सकता है कि हमारी ज्वाइनिंग हो जाए, तो भी फ्रेंड्स मैं आपकी हेल्प करता रहूँगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। सो जय हिंद फ्रेंड्स।